फासी का फंदा एक था गर्दने दो थी एक बाबा राम शरंडास की थी और एक मौलवी आमीर अली की थी आज ये हिस्ट्री अगर आपको पढ़नी है तो अयोध्या में एक बहुत मशूर जगा है जहां इमली का ज़ाड वो आज भी मौजूद है उसे कुबेर का टिला कहते ह हर्याना में एक जगा है हासी वहाँ की हिस्ट्री है कि यहाँ पर दो दोस्त रहा करते थे एक का नाम था हुकुम चंद जैन और एक का नाम मुनीर बेग था इस हिस्ट्री में लिखा है कि हुकुम चंद जैन और मुनीर बेग दोनों ने इतना डटकर अंग्रेजों का मुकाबला किया इतना लोहा लिया कि नाभा, कपूर्थला, कश्मीर और पटौदी राजाओं की मदद से पकड़ कर इन्हें अंग्रेजों को सौपा गया अंग्रेज चाहते थे हासी की लोग हमेशा के लिए डर जाएं, उनकी हिम्मते तूट जाएं, तो ऐसी अनोखी सजा आपको इतिहास के किताबों में कभी नहीं मिलेगी हुक्म चंद जैन को उनके मगजब के खिलाफ जिन्दा दिया गया, और मगजब को उनके मगजब के खिलाफ चिता पर जिन्दा दला दिया गया मुतिहारी के लोगो हमारे बीच एक ऐसा इंसान है जिसने गांधी जी की जान बचाई इस इंसान का नाम बटक मिया अंसारी है बटक मिया अंसारी को ये काम सौपा गया था कि वो गांधी जी को चमपारण सत्याग्रह के दोरान दोनों टाइम खाना खिलाते रहे अंग्रेजों ने बटक मिया अंसारी के सारे पडिवार को सारे पडिवार को एक साथ किड्नैप कर लिया और उन पर ये दबाव बनाया कि बटक मिया अंसारी गांधी जी के खाने में पॉईजन मिला दे बटक मिया अंसारी ने उनके दबाओं में जब ये कदम उठाना चाहा तो एन गांधी जी के निवाला तोड़ने से पहले बटक मिया अंसारी ने उनके हाथ से छीन कर वो डिश फेक दी जब गांधी जी ने पूछा तो रोने लगे कहां अंग्रेजों ने कल अंग्रेज उद्योग पतियों ने कल मेरे बच्चे की लाश भिजवाई है अगर आज मैंने आपको पॉईजन नहीं दिया तो एक और परिवार से ऐसा होगा जिसकी लाश मुझे भिजवा दी जाएगी बटक्मिया अंसारी ने अपने परिवार की परवा बिना किये गांधी जी के हाथ से वो पॉईजन भरा कटोरा छीन कर फेक दिया ऐ मुतिहारी के लोगो मैं उस वक्त वहां मौझूद था और मैं आज आपके बीच राश्ट्र पती बनकर आया हूँ और गांधी जी की जान बचाने वाले इस बटक्मिया अंसारी को उसके एवज में पचास एकर जमीन मुतिहारी में देना चाहता हूँ ये जिसकी स्पीच का टुकड़ा है वो हमारे भारत के पहले राश्ट्र पती बाबुर राजेंद्र परसाद थे जिन्होंने 1950 में बचक्मिया अंसारी को जमीन का पचास एकर का टुकड़ा देना चाहता है बचक्मिया अंसारी को वो पचास एकर जमीन कब ऐलॉट की गई तो लिखा है 1957 लग गए जमीन को ऐलोट करते करते तब तक बटक मियान सारी इस दुनिया में नहीं रहे मपीला ये वर्ड है केरला के मुसल्मानों के लिए आप ये जानते हैं कि मुसल्मान इन्हों ने इंडिया में दाखिल अफगानिस्तान की साइट से नहीं हुए अब रिसर्च ने ये थाबित कर दिया है कि पहले मुसल्मान केरला में आये थे और इंडिया की सबसे पुरानी मजज़े जब भी आप विकिपीडिया पर टाइप करेंगे तो वो केरला में मिलेगी अफगानिस्तान में नहीं मिलेगी केरला के इन मुसल्मानों को मपीला मुसल्मान का जाता है मपीला मुसल्मान इन मपीला मुसल्मानों ने गांदी जी के असयोग अंदोलन में बहुत बढ़ चड़ के हिस्सा लिया गांदी जी के असयोग अंदोलन में हिस्सा लेने के बाद अंग्रेजों ने इन्हें बहुत जोर से कुछला इतने जोर से कुछला इतने जोर से कुछला कि क्या आप मैंसे कोई बता सकता है जलियाँ वाला बाग में जनरल डायर की गोलियों से मरने वाले लोग कितने थे 379 जलियाँ वाला बाग आता है आज भी ये नाम आता है तो क्या आप इज़त से हाथ बान कर खड़े नहीं हो जाते 379 निहत्थे औरते बच्चों और बुड़ों पे बोलिया चलाई गई थी जलिया वाला बाग में हम वो जब भी आता है अमारी आँखों में आसू आ जाता है आईए हिस्ट्री ले चलू लिखने वाले आथर ऐसे हैं जिनकी हिस्ट्री की किताबे कैंब्रीज और आक्सफोर्ड में पढ़ाई जाती है नाम विपिन चंद्रा है चैप्टर है 17 चैप्टर उसका नाम ही मपीला रेबेलियन है मपीला रेबेलियन में लिखते हैं कि अंग्रेज मपीला मुसल्मानों को गांधी जी का साथ देने के लिए 1921 में ये कीमत चुकानी पड़ी कि अंग्रेजों के रिकॉर्ड के मुताबिक 2337 मपीला मुसल्मानों को फासी ही दी गई मैं इनके ही जो लीडर थे उनका नाम था हाजिकुन मुहम्मद मैं उनसे मिल चुका हूँ उन्होंने बताया है कि गैर सड़कारी रिकॉर्ड में 45404 मपीला का नाम है है लोगो इसमें एक जगह थी बिल्लारी ट्रेन ट्रेजडी इस बिल्लारी ट्रेजडी में ये हुआ था कि 127 मुसल्मानों को क्रांतिकारी मुसल्मानों को बिना खिर्की वाली एक वैगन में भर कर थीरूर से बिल्लारी भेजा जा रहा था बिना खिर्की वाली इस वैगन छोटी सी वैगन थी उसमें 127 मुसल्मान भरे हुए थे बीच का एक स्टेशन कोइमबटूर पहुचते पहुचते 70 मुसल्मानों ने दम तोड़ दिया और इनकी पोस्ट माटम रिपोर्ट में लिखा है इंटॉलरेबल सफोकेशन इतरीन करांतिकारी थे काकोरी में चंदरशेखर आजाद और राम प्रसाद बिस्मिल का साथ देने की वज़ा से पहले इन्हें अंडमान निकोबार के काले पानी की सजा हुई और बाद में वहीं सूली से लटका दिया गया अश्वाकुल्ला खान से मिलने जब उनका परिवार पहुचा तो वो बेहता हाशा रोने लगा और परिवार उत्तर प्रदेश में मिलने पहुचा एक दिन पहले जब उन्हें काले पानी भेजा जा रहा है अश्वाक उल्लाख खान ने उनके बेटे हुए आँसों को देखा और देखकर आँसों पोच्टे हुए कहा ए मेरे घरवालो तुम इन आँसों को रोक लो क्या तुम्हें इस बात की खुशी नहीं है कि हर साल जब आजादी का दिन आएगा तो राम प्रसाद बिस्मिल कनहया लाल और खुदी राम बोस के साथ उसी सांस में तुम्हारे भाई अश्वाक उल्लाख खान का भी नाम लिया जाए गांडी जी से पूछा गया डांडी मार्च के वक्त कहा गांडी जी अगर अंग्रेज आपको डांडी मार्च कूरा होने से पहले गिरफतार कर ले तो आपकी जगा कौन लेगा इतिहास में नाम दर्ज है गांडी जी ने कहा अगर डांडी पहुँचने से पहले मुझे अंग्रेज सरकार गिरफतार कर ले तो मेरी जगह अबास तयब जी लेंगे और गांधी जी कहते हैं अबास देखना जब मैं जेल चला जाऊँ तो तुम्हारे मुठी से नमक ना छूटे 1932 में गांधी जी को नमक आंदोलन के लिए अरेस्ट किया गया तो हजारों की तादाद में हजारों की तादाद में पठान निकल कर आए और खड़े हो गए इतनी हजारों की तादाद देखकर अंग्रेज डर गए और अंग्रेज पिशावर से भाग गए दो दिन बाद वो गड़वाली रेजिमेंट लेकर लोटे तो किस्सा खानी बजार में सारे के सारे पठान तस से मस नहीं गड़वाली रेजिमेंट से कहा इन पर गोलियां चलाओ गड़वाली रेजिमेंट के जवानों ने बंदुकों को लोड़ किया देखा सबसे सामने की सफ में पठानों के बच्चे लगे हुए और उन बच्चों के बीच उनका लीडर खड़ा था उसका नाम था खान अब्दुलगफार खान अंग्रेज ने कहा कि ये खान अब्दुलगफार खान हतियार तो पठानों का जेवर होते हैं तुम्हारे हतियार कहा है, कहा हमने गांधी से वादे के चलते अपने जेवर को उतार के फेक दिया, कहा गांधी से वादा किया है, हतियार तो छोड़ो, हाथ तक नहीं उठाएंगे, ये फोटो, वहाँ जमा लोगों की फोटो आच भी गुगल और विकिपीडिया पे सामने की दो सफ में बचे खड़ें और पीछे हजारों की तादाद में पठान खड़ें, फिर अंग्रेजों गरवाली रेजिमेंट ने अपनी बंदू के लोट की, इससे पहले गोली चलाती, गरवाली रेजिमेंट ने बंदू की ये कहकर फेग दी, हमारे देश में एक ज दी है खान अब्दुलगफार खान को, मरनो परांत यानि मरने के बाद भारत रतन पुरसकार से सवारा, खान अब्दुलगफार खान का टाइटल है सीमा अंत गांधी यानि फ्रंटियर गांधी, उनको जो प्लाक मिला था भारत रतन पुरसकार, ये जो इंडिया का सबसे बड़ा पुरसकार है कुछ दिया गया जबकि वु अफगानी थे पर अफगानिस्तान उस वक्त इंडिया का हिस्टा उस प्लाक पर भारत सरकार ने क्या लिखा है उस प्लाक में ये लिखा हुआ है कि किस्सा खुआनी बाजार के दिन अपनी बहादूरी दिलेरी और गांधी जी से चलते वादे के मताबिक हिंसा के विरोध में अपने हतियारों को फेक देने की वज़ा से और 90 साल की अपनी जिन्दगी में से 45 साल जेल में गुजारने की वज़ा से सीमांत गांधी खान अब्दुलगफार खान को भारत सरकार भारत रतन से नवास डी एने ये एक न्यूस पेपर है जो मुंबई में निकलता है इसके आफ्टरनून एडिशन को टाइप करिए उस पे लिखिए मीर उस्मान अली डी एने गुगल पे टाइप करके जैसी आप एंटर करेंगे अखबार की ये पेपर कटिंग खुलेगी जिसमें लिखा है 1965 में पाकिस्तान से हो रही लडाई के वक्त इंडिया के पास पैसे की कमी पड़ गई थी तो भारत के प्रधान मंतरी लाल बहदुर शास्त्री ने ये अपील करी थी और अपील करकर ये कहा था कि ये लोगों आगे बढ़कर चंडा दो नेशनल डिफेंस फंड में मीर उस्मान अली ये उस समय हैदराबाद के निजाम थे उनसे जब लाल बहदुर शास्त्री के अपील को सुना तो उन्हों ने फोन किया लाल बहदुर शास्त्री से कहा सर आप हमारे हैदराबाद में आईए कहा देखते नहीं वार चल रहा है कहा सर उसी के जिमन में मिलना है मेरे पास फोटो मौजूद है आप असरा के वाटस अप ग्रूप से जुड़िये मैं आपको फोटो फॉरवर्ड करता हूँ लाल बहदुर शास्त्री हाथ मिलाते हुए मीर उस्मान अली से क्या आप जानते है 1965 में पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई के लिए इंडिया के इतिहास का सबसे बड़ा चंदा दिया गया था 2015 तक वो रिकॉर्ड टूटा नहीं है इंडिया का सबसे बड़ा चंदा मीर उस्मान अली ने 5000 किलो सोना दिया था पांच टन सोना लाल बहादूर शास्त्री के हवाई जहाज में बेगम पेठ एरपोर्ट हैदराबाद में लाधते हुए फोटो डियने अखबार ने छापी है और इस रिपोर्ट को अपरेल की 13 तारीक 2015 को दे हिंदू नैशनल अखबार है उसने फ्रंट पेच पर इस हेडिंग के साथ छापा है close fist open handed मीर उस्मान अली पांच हजार पांच टन याने पांच हजार किलो सोना ये वो चंदा है जिस चंदे को आज तक किसी ने क्रॉस नहीं किया ये इस देश की हिफाज़त के लिए दिया है अगर नहीं पढ़ोगे तो कभी नहीं जान पाओगे कि जैहिन ये नारा लिखने वाला आंधर प्रदेश के एक मुसल्मान थे उनका नाम मुयूदीन हसन हप था अगर नहीं पढ़ोगे तो कभी नहीं समझ पाओगे कि जिस प्लेंग क्रैश में निता जी सुबास चंदर बोस मारे गए उनके साथ मरने वाले करनल हभीबुर रह्मान थे ए लोगों पहलो अगर नहीं पढ़ोगे ते कभी नहीं जान पाओगे कि तुम्हारे बुज़र्गों ने क्या-क्या इतिहास में लुटाया है किसी और की कोई गलती नहीं है उल्टा मुसल्मान कौम को हिंदू कौम का कर्जदार होना चाहिए कि हमारी हिस्ट्री को उन्होंने किताबों में बचा कर रखा हमने अपनी हिस्ट्री के लिए कुछ नहीं किया वक्त काफी हो चुका है मैं इस बात को अपनी यहीं खतम करता हूँ और प्रोग्राम के बाद मैं घर नहीं जाने वाला मैं यहीं बैठा हूँ आप आके मुझसे ये सबूत देख सकते हैं वमालैना इल्लवलाग बहुत शुक्रिया